subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel now student अब हम concept करेंगे validating statements कैसे statement को वालिडेट करते यानि कभी किसी statement को आपको बताना हो कि वो completely true है और false है किस तरह से बता है अब ये बताने से पहले आपको कुछ चीजों का पता होना चाहिए कि when a statement is true एक statement को true कभ कहा जाता है तो उसके लिए first of all what does that statement mean आपको ये पता होना चाहिए कि exactly में वो जो given statement है जिसे आप validate करना चाहते वो कहता क्या है क्या मतलब है उसका आपको ये भी पता होना चाहिए what would it mean to say that this statement is true क्या मतलब है कि उसका true होने का exactly में मतलब क्या है आपने statement तो समझ लिया कि statement क्या है अब आपको ये भी समझ लिया कि true अगर हम कह रहे हैं तो किस condition में किस context में उसे true हम कह रहे हैं तो what would it mean इसका मतलब क्या है कि उसका true होने का मतलब आखिर क्या यानि क्या मीनिंग है and when this statement is not true और कभ ये statement true नहीं होगा तो आपने तीन बातों का समझना है validate करने के लिए कि statement क्या कहता है और statement के true होने का मतलब क्या है और statement के true ना होने का मतलब क्या है तो यह आपको पता होना चाहिए अब जितने भी हमने अभी तक words करें हैं and or if and only if and if and then उन पर बेस जो है हम statement हमारे पास अब आएंगे और उन्हें हम क्या करेंगे validate करेंगे यानि proof करेंगे वो to कब है और कैसे करेंगे तो कुछ steps को आपको follow करना होगा तो मैं आपको बताता हूँ one by one उन words को लेकर सी तो first of all अगर आपके पास statement दिया हो statement with and and के साथ वाला statement यानि compound statement है जिसे and के साथ आपने combine किया है तो अगर आपको उसे proof करना है उसे true proof करना है तो कैसे किस way में true करेंगे सी तो उसे करने के लिए आपके पास क्या दे रखा होगा दो यहाँ पर मैं हम देता हूँ p and q और इन्हें end से आपने combine किया है तो if p and q are mathematical statement if p and q यह अगर mathematical statement है और आपको शुरू करना है कि p and q जो है वो true है तो आपको यहाँ पर दो चीज़े से आपको शो कर सकते हैं statement p is true या तो statement p को आप true करना है आपको दो चीज़े शो करनी होंगी इसके दो component हो गए ना p and q के p and q यहाँ पर आपके पास compound है दो component हो गए एक p and q और अब आप इस पूरे compound p and q को true proof करना चाहते है तो आपको क्या करना होगा यहाँ पर दो काम करने है आपको p को true proof कीजिए और q को भी true कीजिए तो यानि दोनों compound को आप अलग दोनों component को अलग-अलग से true proof कीजिए और फिर आपका क्या हो जाएगा complete आपका statement true हो जाएगा जैसे अगेन यहाँ पर m and n m and n यहाँ पर यह आपका statement है और इसे आपको true proof करना है तो आप इसका एक component m को भी true proof करके दिखाएए और m को भी true proof करके दिखाएए अगर आपने दोनों true कर दिये तो इसका मतलब यह भी true हो गया और हम कैसे proof करते हैं तो इस पर बेस में आपको और हम एक एक्षाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल झाल